अब लोगों के लिए एक exclusive series लाहे हूँ एस्प्रेसो के साथ जहां पर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ all about swing trading ये करीब 9-10 वीडियो की series होगी जो आपको exclusively यहां पर मिलेगी जहां पर हम बात करेंगी कि यार ये swing trading होती क्या है swing trading के लिए mindset कौन से रखना चाहिए swing trading में कौन सी चीज होगा ध्यान रखना चाहिए और हाँ अगर आप एकदम beginner हो या intermediate player भी हो जिसको कुछ भी नहीं पाता swing trading के बारे में तो भी tension लेने की ज़रूत नहीं विकाज ये particular series अगर आपने end तक देखी तो आप बहुत सारी trading वीडियोस बनाने के लिए तो चलिए आज हम पूरे basics को समझेंगे कि swing trading होता क्या है एक intraday trading के बारे में तो हम सबको पता है कि सुबह लिया सुबह बेचा लेकिन दोनों के बीच में difference क्या होता है swing trading के फाइदे क्या है what are the advantages of swing trading क्यों करना चाहिए swing trading ये सारी चीज़े न lock को किसी भी index को या even futures and options को hold करते हो तो उसको हम कहते है swing trading आइडियल ये derivatives में नहीं cash segment में जाधा किया जाता है NACPAC पे बट हां कुछ लोग options and futures में भी जब carry forward करते है उसको swing trading कहते है अब swing मतलब क्या होता है अब देखे swing को एक simple सा समझे हिंदी में swing मतलब जूला जूला किस तरह से इस तरह से जाता मतलब it keeps on swinging from left to right तो swing trading basically क्या होता है बड़े swing के लिए आप खेल रहे हो अब ये आपको समझना है आप बोलोगे कि ये तो investing हो गई investing में भी तो हम पकड़ के बैठ जाते हैं तो आपको ये समझना पड़ेगा कि technical terms में अगर investing की बात करें तो investing वो होता है जब आप at least 365 दिन 365 डेज होल्ड करते हैं या उससे जादा होल्ड करते हैं अगर उसके नीचे करते तो technical terms में उसको investing नहीं कहते हैं तो अगर आप सतों के लिए भी होल्ड करते हो तो वो स्विंग आ जाता है उसके बाद positional ट्रेडिंग आता हो उसके बाद investment आता है तो स्विंग ट्रेडिंग फास्टर होता है as compare to investing और दूसरी चीज़ आपको ये समझने हैं कि देखो intraday trading में आप क्या करते हो आप 5 मिनिट का candle देखते ह थ्री मिनिट का candle देखते हो, 10 मिनिट का candle देखते हो, 15 मिनिट का candle देखते हो, वहीं पर आप swing trading में हमेशा, हमेशा एक higher time frame पे trade करते हो, एक बड़े time frame के लिए आप monitor करते हो कि किस तरह से, बड़े time frame से आप बड़े swings पकड़ते हो, इतना clear हो गया, अब हम यह समझने की कोशि trading, तो आपको यह पहले समझना पड़ेगा, देखो swing trading क्या होता है, कि swing trading में आपके rewards बड़े होते हैं, intraday trading में आप आते हो, 0.5% का stock का move हो गया, 1% आगया, because आप leverage लेते हो, cash में आप 5X तक का ले लेते हो, MTF में 4X तक का ले लेते हो, या कोई दूसरी भी चीज अगर में निकलोंगा, तो basically intraday में अगर 100 rupees का stock है, तो आप 1 rupees chase कर रहे हो, लेकिन swing trading में उसी stock पे आप 110 तक का wait करोगे, 10 rupees chase करोगे, दूसरा swing trading ना बहुत जाधे suitable होता है, for office goers, even businessmen, even housewives, जिनको जादा समय नहीं मिलता है, screen के सामने बैठने का, देकि intraday trading by default will demand a lot of your time, वो चाहे जा रहा है, कैसे जा रहा है, यह सारी चीज़े, आपको ध्यान बेर रखनी पड़ेंगे, लेकिन swing trading की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, तो swing trading में क्या होता है, आपके पास comfort है, आप दिन में अगर 30 minutes भी analysis करो, बहुत सारे swing traders तो ऐसे जो week में max 2 गंटे या 1 गंटे का analysis करते अपना stock लेते हैं, stop loss लगाते हैं, target लगाते हैं और बढ़ी अपने काम पे लग जाते हैं, तो आपको समझते हैं, एक office goer जो जाधा समय नहीं कर सकता, plus आपके risk taking capacity बहुत जाधा नहीं, देको intraday में रिस्क थोड़ा जाधा लेना पड़ता है, तो आप risk लेते होता है, त P15 तक का game है पूरा, तो अगर इसी के बीच में आपने trade कर लिया तो ठीक है, otherwise आप stuck हो जाते हैं, तो आपको यह चीच समझनी पड़ेगी, कि swing trading में time आपका friend है, बड़े लोगों के यह मैं अगर बात करूँ, specifically India में, तो other than prop desk, maximum बड़े लोग swing trading prefer करते हैं, क्यों? position होगा, वो वहाँ पर उसी fate पर depend करें, ऐसा क्यों इसको समझी है, देखिए जब बहुत बड़ा capital बन जाता है, अब आप एक साथ तो 50 lakh, 1 करोर, 2 करोर तो नहीं लगा होगी, क्यों? विकोज आपने intraday का setup देख लिया, सब कुछ देख लिया, बट उसी दिन अचानक से एक वार की situation आ गई, तो आप फस सकते हो, तेकिन swing में एक इंसान hold कर सकता, अगर उसको पता है, यह political situation temporary है, यह सरिफ 2-3 दिन के लिए रहेगा, उसके बाद यह चल जाएगा, तो आप अराम से वहाँ पर trading position ले सकते हो, and finally आप gap up और gap down का फाइदा ले सकते, तो obviously आपके दि पादा मौका नहीं मिलता है, buy करे, sell करे या क्या करे, लेकिन gap up, gap down का फाइदा आपको swing में मिलता है, अगर आपने side direction पकड़ लिया, तो आप पैसा बना सकते हो, obviously आपके दिमाग में सवाल होगा कि यार, अगर हमने buy किया और वो नीचे गिर गया, तो क्या करे, तो don't worry दो so important, तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि swing trading में आप बहुत सारे points capture कर सकते हो, जहां intraday trading में आप मालो 100 रुपीज का stock है, तो 1, 2, 3 रुपीज capture करते हो, swing trading में वही पर आप 10, 15, 20 points capture कर लेते हो, जिसके कारण आपके probability of profit बढ़ जाती है, swing trading में volatility आपका friend बन सकता, कै कैसे आपको ये चीद समझनी पड़ेगी, कि जब हम swing trading की बात करते हैं, तो market में अगर volatility बहुत जादा है, तो intraday में stop loss आपके बहुत जल्दी hit होते हैं, लेकिन swing trading में आपका एक broader stop loss होता है, एक broader target होता है, तो आप अराम से volatility को भी face कर सकते हो, और जैसे मैंने आपको बता ये hardly आपके 20-25 minutes का time लेता है, तो ये आपके लिए और एक फायदे मंद हो गया, सबसे बड़िया चीज यहाँ पर अप indicator और price action दोनों के basis पे आप work कर सकते हो, जी हाँ आप price action के support, trend lines इसके basis पे तो करी सकते हो, साथ मैं आप indicator के basis पे भी कर सकते हो, well अब मैं आप लोगों क को लेके जाऊंगा, comments में आपने doubt जरूर बताएगा, लेकिन, because मैंने आपको कहा था, मैं आपको charts भी दिखाऊंगा, तो अब हम थोड़े से यहाँ पर charts देखेंगे, अभी random हम कोई भी stock select करेंगे guys, यहाँ पर जिससे कि आपको मैं difference भी समझाऊंगा, और आपको ये भी प recommendation नहीं है, कि केवल educational purpose के लिए हम बात कर रहे हैं, ठीक है, तो एक example लेते हैं, कि हमने एक Tata communication का stock लिया, ठीक है, and हम assume कर रहे हैं, कि आपका target कहीं न कहीं 1116 के उपर का है, या something like that, ठीक है, अब मान लेते हैं, intraday trading में, हम अभी 3 minute के chart पे हैं, हम इसको एक काम करते हैं, 15 minute का chart करते हैं, ताकि आपको थोड़ा broader दिख जाए, तो let's take an example, हम Tata communication के 15 minute chart पे कोई intraday trading करता है, अब मान लेते हैं, आपका target है 1180, example लेते 1180 है, आप इस दिन अगर position लेते हैं, intraday के basis पे, तो आप खुद देख सकते हैं, 1112 पे, ये candle open होने के बाद दीरे दीरे करके नी नुकसान होता, चाहे आप end तक hold करो या stop loss काट के निकल जाओ, आपका नुकसान होता, लेकिन वहीं पर swing trading का पता आपको क्या फायदा होता है, swing trading का आपको फायदा ये होता, कि आप इसको अराम से आने वाले समय के लिए hold कर सकते हो, you can hold it for some time, next, एक simple समय आपको दिखाता ह हैं, एक stock के बारे में ITC, अब हम इसको थोड़ा सा पीछे जाके इस चीज को देखते हैं, कि ITC पे हमको सीखने के लिए यहाँ पर क्या मिल रहा है, आप लोगों को पता होगा कि ITC as a stock काफी time से एक range bound बंधा हुआ था, now let's take an example, एक intraday trader 13th June के आसपास decide करता है, कि यार मेर target 300 rupees के आसपास, मैं ITC buy करूंगा, मान लीजे वो buy करता है, बट end of the day उसे क्या हो जाता है, उसको हो जाता है, नुकसान, 300 का target था, बट दुर्भाग्यवश ये व्यक्ति फस जाता है, लेकिन वही व्यक्ति, अगर swing trade करता है, तो swing trade में हमने क्या बात करेंगे, हम higher time frames की बात इसको, second advantage के मिल गया, कि he has the holding capacity, third अगर उसको दिखता है, जैसे काफी सारी चीज़े, higher high, higher lows का pattern होता है, indicator base भी देख सकते है, trend line base भी देख सकते है, जिसके बारे में मैं इस वीडियो में आगे, आपको आने वाले series में बताने वाला हूँ, आगे के वीडियो में, लेकिन ये Now just imagine, अगर आप एक office goer हो, आप अराम से अगर इधर भी enter करते हो, तो आपके पास holding capacity है, आप इधर भी enter करते हो, तो holding capacity है, आप इधर भी hold करते हो, तो holding capacity है, मान लो आप December में भी enter होते हो, बट आप एक positionally swing player हो, जो कुछ week से कुछ months तक hold कर सकता है, तो भी आप पैसे कमा सक है, लेकिन as an intraday trader, आपको नुकसान हो सकता था, तो दोस्तों आशा करता हूँ, आज की इस वीडियो से आपको at least यह समझ में आपको कि swing trading होती क्या है, कैसे दिखती है, and हाँ, कुछ लोगों का सवाल होगा, कि यार हम index पे भी कर सकते हैं, क्या swing trade बिलकुल कर सकते हैं, आप उस चीज को manage कर सकते हो in terms of आपका the moment in swing trading, अब आप देख लो, एक simple से example देखते हैं, एकदम recent example जब यह वीडियो record हो रहा है, उस time का मैं बताता हूँ, मान लीजिए, आप intraday trading कर रहे हैं, ठेक है, and आपको लग रहा था कि यार, nifty तो बहुत उपर चले गया, अब और कितना ही उपर जाएगा, और इसी चक्कर में, आप क्या करते हैं, आप इस दिन सुबह खुलते ही, इसको बेचने की कोश्च करते हैं, till 10 o'clock, आप candle देख सकते हैं, आपको काफी अच्छा profit हो रहा है, let me zoom it in, टाकि आपको दिख रहा हो, कि आपको दिख रहा है कि यार, इसमें long करते हैं, और बोलते हैं, मैं इसको hold कर सकता हूँ कुछ दिन तक, देखते हैं, क्या होता है, तो आप लोगों को एक चीज दिखेगी, that, just give me a second, आपको यहाँ पर एक चीज दिखेगी, कि आप अगर 17200 पे भी जाते हैं, तो nifty as of now when I am recording, is around 17800, 600 points आप capture कर पाते हैं बट कैसे करेंगे, क्या करेंगे, कौन से इंडिकेटर आपको यूज करने चीए, रिस्क कैसे मैनेज करने चीए, ये सारी चीज़े मैं आने वाले वीडियो से मैं बताऊंगा, कमेंट्स में आपके swing trading related जित्ते doubt से आप जरूर लिखिए, ताकि मैं उनको जल से जल आंसर कर सकू, प्रयास पसंद आया, तो लाइक को शेर करना ना भूलेगा इस वीडियो को, मिलेंगे बहुत जल्द अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ,